आज के इस वीडियो में हम देखेंगे ba programme का हमारा टॉपिक है political science का ba programme राजनीति विज्ञान, और चैप्टर हम सॉरी यूनिट हमारा फोर्थ है। फोर्थ यूनिट का जो पहला चैप्टर है भारत में शक्ति संरचना जाति के संदर्भ में, इसका ये वीडियो सेकंड है, यानी कि first video first part already कल आपको अपलोड करके प्रदान कर दिया गया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसे जरूर देखें। अब आप इसको सेकंड वीडियो में और उस टॉपिक को आगे देखेंगे। तो देखिए ये आपके सामने सिलेबस है, आपकी फोर्थ यूनिट में ये आपके तीन चैप्टर दिए हुए हैं। इसमें से पहला चैप्टर हम कर रहे हैं भारत में शक्ति संरचना जाति के संदर्भ में। पार्ट वन ऑलरेडी आपका कल आ चुका है और ये जो वीडियो है हमारा ये है पार्ट टू। इसमें हम जाति के बारे में और आगे पढ़ेंगे जो हमने कल बेसिक हमने कल वाले वीडियो में कर लिया था। तो देखते हैं अपने टॉपिक को। यहाँ पे सबसे पहला हमारा टॉपिक है वो है डॉक्टर भीमराव ambedkar और जाति, यानी कि भीमराव ambedkar और जाति का जो मतलब jati pratha जो थी या जाति का सिस्टम जो था उसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो देखिए क्या है, पहले हम टॉपिक को समझने से पहले थोड़ा सा हम भीमराव ambedkar जी के बारे में देखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे कि क्या था ये। तो डॉक्टर भीमराव ambedkar को भारतीय राजनीति में दलितों के मसीहा और भारतीय संविधान के प्रमुख निर्माताओं के रूप में याद किया जाता है। ठीक है, ये आप जानते हैं। डॉक्टर भीमराव ambedkar का जन्म महार जाति में हुआ था। ये जो महार एक जाति का नाम है और ये जो जाति है ये निम्न वर्ग की मानी जाती थी, अछूत या अस्पृश्य जाति इसको समझा जाता था। ये इन्होंने दलितों के लिए और jati pratha के विरोध में लड़ाई लड़ी क्योंकि ये खुद भी इससे पीड़ित थे। ठीक है, ये बहुत पढ़े लिखे विद्वान व्यक्ति थे, पर इनके साथ जो भेदभाव हुआ था अगर आप इनके बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा। तो देखते हैं आगे, डॉक्टर भीमराव ambedkar एक विद्वान राजनीतिक विद्वान थे, एक पॉलिटिशियन थे, एक अर्थशास्त्री भी थे, एक समाज सुधारक भी थे और एक विचारक भी थे। ठीक है, इन्होंने कोलंबिया विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई की थी। उसके बाद ये इंग्लैंड में इंग्लैंड के जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है वहाँ से पढ़ाई की इन्होंने और यहाँ से शिक्षा प्राप्त की। उसके बाद इन्होंने यहाँ से डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। उसके बाद ambedkar जो थे वो कानून की शिक्षा लेकर बैरिस्टर भी बने। ठीक है, वकील के रूप में भी इन्होंने काम किया। ambedkar जी भारत में उन्नीस सौ तेईस में लौट कर आए और वकालत शुरू की। इन्होंने भारत में कब वकालत शुरू की? उन्नीस सौ तेईस में, जब ये लौट कर आए थे। ambedkar जी समानता के प्रति जीवन भर लड़े। ये बहुत बेसिक है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप sol की बुक से पढ़ोगे आपको समझ में नहीं आएगा ये टॉपिक, पर आप यहाँ से देखो, मैंने एक से ज़्यादा बुकों से रेफरेंस लेके आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। sol की लैंग्वेज जो यहाँ पे काफ़ी हार्ड थी इसलिए बता रहा हूँ आपको, ध्यान से समझ लो ये टॉपिक। ambedkar जी समानता प्राप्ति के लिए जीवन भर लड़े। उन्होंने दलितों के हाथ हा, हाथ के लिए आवाज़ उठाई और कई संगठन बनाए। तो यहाँ पे हाथ की जगह आएगा हक, टाइपिंग मिस्टेक है, माफ़ी चाहता हूँ, आप इसे देख लिए। इन्होंने दलितों के हक के लिए आवाज़ उठाई। होता क्या था भाई, जाति जाति व्यवस्था में आपने देखा था jati pratha थी और उसमें भेदभाव काफ़ी ज़्यादा था, तो उसके कारण मतलब समाज में एक वर्ग ऐसा माना जाता था जो काफ़ी निम्न वर्ग माना जाता था, तो ये उसी वर्ग से थे और उन्होंने उसी वर्ग के लिए आवाज़ उठाई थी और कई सारे संगठन बनाए थे। वो संगठन कौन कौन से हैं, कई सारे संगठन थे, उसमें से कुछ बेसिक यहाँ पे आपके सामने रख रहा हूँ। एक था बहिष्कृत हितकारिणी सभा। अब आप समझिए, बहिष्कृत मतलब जिसका बहिष्कार किया गया हो, हितकारिणी मतलब ऐसे ऐसे समाज की सभा है ये जो जिनका बहिष्कार किया गया हो, उनके हितों को ध्यान में रख के, इसका मतलब कुछ ऐसा बनेगा। दूसरा है इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, तीसरा है अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ। ये सभी संगठन जो हैं ये ambedkar ने बनाए थे। इन्होंने हिंदू मंदिरों में प्रवेश का अधिकार दिलाने के लिए कई बार मंदिर प्रवेश के लिए सत्याग्रह भी आयोजित किया। होता क्या था, मैंने आपको लास्ट वाली वीडियो में बताया था कि कुछ सार्वजनिक स्थल होते थे जहाँ पे जो निम्न जाति के लोग होते थे उनके लिए वो बंद होते थे, उनको वहां पे जाने की मनाही थी। ऐसे ही मंदिर था, तो जो ऊंची जाति के लोग होते थे वो मंदिरों में पूजा करते थे, उनके मंदिरों में अगर कोई निम्न जाति के व्यक्ति पहुंच जाए तो उसका विरोध होता था और वो अलाउ नहीं था। तो इन्होंने मंदिरों में प्रवेश पाने के लिए, ठीक है, ये सत्याग्रह किया था। और एक चीज ध्यान रखिए कि हिंदू धर्म जो था, हिंदू धर्म में कई सारी कमियां थी जिनको इन्होंने बताया था। इन्होंने अपने दृष्टिकोण का प्रचार करने के लिए कई सामाजिक पत्रों के माध्यम से प्रचार किया। देखिए, मूक नायक काफी प्रसिद्ध है। मूक नायक प्रसिद्ध क्यों है? क्योंकि उसमें इन्होंने अपनी कुछ बातें लिखी थी। बहिष्कृत भारत में कुछ लिखा और जनता जैसे पत्र इनके महत्वपूर्ण थे, जिसमें इन्होंने अपनी जो जाति के साथ जो भेदभाव था उस भेदभाव की आवाज को ऊपर उठाने के लिए काम किया था। इन्होंने अस्पृश्य जातियों की रक्षा के लिए अंग्रेजों के साथ बातचीत चलाने के लिए गोलमेज सम्मेलन भी किया। देखिए क्या था कि वो गोलमेज सम्मेलन, जिसको राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहा जाता था एक तरह से, तो वो गोल मेज होता था, उसके चारों तरफ लोग बैठे होते थे हर तरफ, और आपस में बैठ के मतलब सम्मेलन वगैरह करते थे, बातें करते थे। तो वहाँ पे इन्होंने अपनी जातियों की रक्षा, हितों की रक्षा के लिए वहाँ पे बात रखी। तो यहाँ पे क्या था, कई आ, इनकी जो आप विचारक, आ, एक टॉपिक है मुझे याद आ रहा है, ambedkar के विचार जाति की व्यवस्था, जाति व्यवस्था के लिए। तो इसमें कई तरह के क्वेश्चन बन जाते हैं। अगर आप आप तो चलो अभी ग्रेजुएशन में हो, जब आप एम ए में जाओगे तो वहाँ पे भी एक टॉपिक है, वहाँ पे यही जाति व्यवस्था के बारे में बताया गया है। तो वहाँ पे एक पॉइंट ये भी आता है कि हिंदू धर्म के प्रचारक के रूप में ऐसे कुछ मतलब ambedkar का नाम था, तो वहाँ पे बताया गया है कि ambedkar जो थे उन्होंने हिंदू धर्म का प्रचार नहीं किया था, बल्कि उसमें जो कमियां थी उसको उजागर किया था। ठीक है, कमियां क्या थी, jati pratha, तो ये jati pratha को इन्होंने उजागर किया था। आगे देखिए एक टॉपिक और है, इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा, आगे उसे भी पढ़ेंगे। इन्होंने हिंदू धर्म में jati pratha की कमियों का खुलकर विरोध करा, क्योंकि जाति को लेकर जो भेदभाव था समुदायों के साथ, उसका इन्होंने विरोध किया था। इन्हें ये विश्वास हो गया था कि हिंदू धर्म में रहकर ना तो अस्पृश्यता, अस्पृश्यता मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, छुआछूत, यानी एक समुदाय ऐसा था जिसको छूना भी मतलब ऊंची जाति के लोग पाप समझते थे, तो इन्होंने उस अस्पृश्यता का निवारण हो पाएगा इन्होंने ये कहा कि मतलब इन्हें विश्वास हो चुका था कि हिंदू धर्म में रहकर ना तो अस्पृश्यता का निवारण हो पाएगा, ना तो छुआछूत खत्म हो पाएगी और ना ही इनके जैसी अछूत जातियों का उत्थान हो सकेगा। जिस कारण इन्होंने क्या किया, अपने मृत्यु के कुछ समय पहले उन्नीस सौ छप्पन में बौद्ध धर्म अपना लिया। ठीक है, इन्होंने मतलब अपने जीवन के अंतिम दिनों में, अंतिम वर्षों में इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था और अपने अनुयायियों को भी कहा था कि वो बौद्ध धर्म अपनाएं। क्यों? क्योंकि वो हिंदू धर्म में jati pratha से काफी ज्यादा पीड़ित थे, काफी ज्यादा परेशान थे। तो एक तरह से देखा जाए कि जो हिंदू धर्म है, मैं भी हिंदू धर्म से हूँ और हो सकता है आप में से कई हों, तो हमारे धर्म में कुछ कमियां थी, तो ठीक है, तो ये कमियां जो थी इसी का विरोध किया था। और ambedkar जो थे वो काफी पढ़े लिखे व्यक्ति थे और कानून का निर्माता भी कहा जाता है उन्हें। तो आगे इनसे पढ़ेंगे। आप जब एम ए में जाओगे, अगर आप एम ए political science करते हो तो उसमें एक पूरा बड़ा चैप्टर है, तो वहां पे भी कुछ बेसिक बातें आती है, मैं आपको यहाँ पे समझा दूंगा। ambedkar के अनुसार जाति विरासत में मिली थी। देखिए ambedkar ने जाति के लिए क्या विचार रखे थे। इन्होंने कहा था कि जो जाति व्यवस्था है ना, यह हमें विरासत में मिली। विरासत में कैसे, मान लीजिए कोई एक्स जाति का है तो उसका बेटा जो है वो भी एक्स जाति का ही रहेगा, यानी कि कोई मान लो लोहार है तो उसका बेटा भी है वो भी लोहार रहेगा और लोहे से रिलेटेड ही काम करेगा, उसका बेटा जो है वो भी, यानी पीढ़ी दर पीढ़ी जाति जो है वो चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है, विरासत में मिलती रहती है, पर जाति को बदला नहीं जा सकता। ठीक है, ये कहते हैं ambedkar की जो जाति जो है वो पीढ़ी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित होती है। इसी प्रकार असमानता, भेदभाव यह भी विरासत में मिला हुआ है। इनका कहना था कि समाज में व्यक्तिगत योग्यता के लिए कोई गुंजाइश नहीं। ये सबसे अच्छा पॉइंट है। देखिए क्या कहा था इन्होंने कि हमारा जो समाज है, समाज में क्या है, मतलब ऐसे लोग हो सकते हैं जो काफी टैलेंटेड हो। अब टैलेंटेड लोग जो हैं वो किसी भी जाति किसी भी धर्म से हो सकते हैं। मान लीजिए हिंदू धर्म में बहुत सारी जाति थी, कुछ ऊंची जाति थी, कुछ नीची जाति मानी जाती थी, ऐसा समाज में विभाजन था। ठीक है, मान लीजिए कोई नीची जाति में कोई टैलेंटेड बच्चा पैदा हो जाए, क्या ऐसा हो नहीं सकता क्या कि कोई नीची जाति में बहुत टैलेंटेड बच्चा पैदा हो जाए, या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई ऊंची जाति में बहुत टैलेंटेड बच्चा पैदा हो जाए? हो सकता है, कोई भी व्यक्ति टैलेंटेड हो सकता है, वो किसी भी जाति में हो सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या था, अगर कोई निचली जाति में टैलेंटेड है तो उसका टैलेंट धरा का धरा रह जाता था, उसको वैल्यू नहीं मिलती थी। इसी चीज का इन्होंने विरोध करा था। देखिए इन्होंने कहा था कि समाज में व्यक्तिगत योग्यता के लिए कोई गुंजाइश नहीं, यानी कि कोई इंडिविजुअल अगर टैलेंटेड हो, योग्यता वाला हो, तो उसके लिए कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि भेदभाव था समाज में। और व्यक्तिगत न्याय पर भी कोई विचार नहीं है, ऐसा इन्होंने कहा था। इन्होंने वर्ण व्यवस्था की निंदा की, वर्ण व्यवस्था का विरोध किया था। इन्होंने मनुस्मृति को भी जलाया था और इनका कहना था कि अंतर विवाह पर प्रतिबंध लगाने से हिंदू समाज में लोगों की परस्पर सहक्रिया ही को ही बंद कर दिया। एक ये भी मैंने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था कि विवाह प्रणाली जो थी, मतलब जो जैसे जातियां होती थी उसमें जो नीची जाति है वो अपनी जाति में ही शादियां करते थे, मतलब अपनी जो ऊंची caste के लोग होते थे वो ऊंची caste में ही शादियां करते थे। यानी ये जो समाज में भेदभाव था ये था, यानी नीची caste का कोई व्यक्ति ऊंची caste में शादी नहीं करेगा, ऊंची caste का कोई व्यक्ति नीची caste में शादी नहीं करेगा। आपस में मतलब धर्म सबका एक ही है, सभी हिंदू हैं इनमें, लेकिन हिंदुओं में जातियां बटी हुई हैं, और जहां जातियां बटी हुई है वहां पे भेदभाव है। और जब आपस में विवाह अगर नहीं कर सकते हैं तो समाज में आपसी मतलब भाईचारा, विश्वास और ये चीजें कैसे बढ़ेंगी। इनका कहने का मतलब ये था। मान लीजिए एक ऊंची जाति का एक नीची जाति का, इनका आपस में विवाह हो जाता है, तो ये जब ये साथ रहते हैं तो विभिन्न तरह का मतलब सांस्कृतिक आदान प्रदान होता है। वो उनके बारे में जानेंगे, वो उनके बारे में जानेंगे, उनकी व्यवस्था, उनके जो सिस्टम है उसको जानेंगे। लेकिन जब ये रहेगा ही नहीं सिस्टम, तो लोग अपने में ही सीमित रहेंगे। नीचे जो जाति के वो नीची, जो ऊंची जाति के वो ऊंची, मतलब अपने तक ही एक रह पाएंगे। ये कहा था इन्होंने। इन्होंने इनका कहना था कि अंतर्विवाह पद्धति पर जो प्रतिबंध लगाया हुआ है उससे हिंदू समाज में लोगों को परस्पर सहक्रिया करने का कोई मौका ही नहीं मिलता, आपस में घुलने मिलने का कोई मौका ही नहीं मिलता, ये बताया हुआ है। यानी इसको भी इन्होंने भेदभाव बताया। तो यहाँ से देखिए क्या समझ में आया, मैंने आपको बेसिक बिल्कुल बताया है डॉक्टर भीमराव ambedkar के बारे में। और आपकी जो एस एल की बुक है उसमें काफी मतलब ऐसी लैंग्वेज दे रखी है, शायद थोड़ा मुश्किल हो, तो मैंने ये राइटर की बुक से कंटेंट दिया है, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि इन्होंने किस प्रकार से jati pratha का विरोध करा था और दलितों के लिए मसीहा के रूप में काम किया इन्होंने। अब आगे देखते हैं दलित सशक्तिकरण के लिए संवैधानिक दृष्टिकोण क्या है। ये जो जो caste है, जो निम्न जाति है, जिसका जिसके साथ भेदभाव होता है, इनकी सशक्तिकरण यानी दलितों की सशक्तिकरण के लिए संविधान में क्या बात, संविधान का क्या दृष्टिकोण है, सरकार का क्या दृष्टिकोण है। सशक्तिकरण का मतलब है इनको मजबूत बनाना, क्योंकि इसकी समाज में जो स्थिति थी वो मजबूत नहीं थी, तो उनको अगर मजबूत बनाना है तो फिर क्या आ, संविधान में बातें की गई थी इसके बारे में। तो देखिए संविधान जो है या सरकार जो है, क्योंकि हमारी सरकार जो है वो भी संवैधानिक ही कार्य करेगी, संविधान के अनुसार काम करेगी, तो जो सरकार है उसका अनुसूचित जाति यानी जो एस सी थे इनके उत्थान के लिए दृष्टिकोण क्या है ये आप समझिए। तो हमारी सरकार देखिए क्या कहती है, सरकार कहती है कि पिछड़ी जातियों को समाज में अन्य लोगों को बराबर लाना है, ठीक है, बराबर लाने की बात की गई। आगे कहा कहा गया कि देश के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रक्रिया में उनकी भागीदारी को प्रोत्साहित प्रोत्साहन देना है, क्योंकि उनकी भागीदारी जो थी वो निम्न थी, बहुत कम थी, ना के बराबर थी, इसलिए इनको उसमें हिस्सा देना है। दलितों को समाज में बहिष्करण और भेदभाव के खिलाफ सुरक्षा देना है, क्योंकि समाज में इनका बहिष्करण होता था, इनके साथ भेदभाव होता था, इसको खत्म करना है, ये हमारे संविधान में बताया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर इन उद्देश्यों को, मान लीजिए ये जो उद्देश्य बताएं कि सर, सरकार को ये ये करना है, अगर इन उद्देश्यों को प्राप्त करना है तो फिर सरकार की जो संस्थाएं हैं उसको दो तरह की भूमिका निभानी पड़ेगी। सबसे पहले भेदभाव विरोधी, यानी संस्थाएं ही आपस में भेदभाव ना करें। कई बार क्या होता है कि संस्थाएं भी भेदभाव करती हैं और सुरक्षात्मक उपाय अपनाए जाएं। फिर देश के निर्णय लेने की प्रक्रिया में उनको भागीदारी के माध्यम से विकास और सशक्तिकरण के उपाय। देश की जो निर्णय लेने की प्रक्रिया है उसमें मान लो ऊंची जाति के ही लोग होंगे मान लीजिए, तो वो इनके लिए फैसला नहीं लेंगे, तो फिर ऐसे में इनको भी उसमें शामिल किया जाना चाहिए। जैसे संविधान सभा थी, देश के लिए कानून बना रही थी, तो उसमें सभी caste के लोगों को सम्मान दिया गया था, उनको रखा गया था। तो ये कहा गया है कि जो देश की लिए कोई भी निर्णय लेना है तो उनमें भी इन जातियों के लोग होने चाहिए। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इन जातियों के शैक्षिक विकास पर सरकार जो है वो विशेष ध्यान दे। यानी कि देखिए इनका जो शिक्षा का स्तर था वो काफ़ी कम था। क्यों था? क्योंकि देखिए वो समय ऐसा था जब पढ़ाई लिखाई के प्रति जो लोग ज़्यादा जागरूक नहीं थे। दूसरा क्या था, संसाधन नहीं थे, पढ़ाई लिखाई की सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी, बहुत तरह की समस्याएं थी और फिर भेदभाव होता था। तो इस कारण से इनका शिक्षा का स्तर जो था वो बहुत ही कम था। तो देखिए क्या था यहाँ पे कि ये जो दलित समुदाय थे या फिर ये जो अनुसूचित जाति थी, ये जो जिसको निचली caste के रूप में दर्जा मिला हुआ था, इन जातियों में साक्षरता दर जो थी वो बहुत ही कम थी। प्राथमिक ये क्या होता था कि ये स्कूल जाते थे, ठीक है, प्राइमरी लेवल पे या माध्यमिक पे या फिर उच्च शैक्षिक स्तर पर, लेकिन इनमें ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा होता था। ड्रॉप आउट का मतलब है जैसे बच्चे ने क्लास वन में एडमिशन लिया और वो धीरे धीरे करके क्लास ट्वेल्थ तक पहुंचता है हर साल पढ़ाई कर करके। आपको पता है आप भी पहली क्लास से पढ़ते, फिर दूसरी तीसरी चौथी करके बारहवीं में आए हो। लेकिन होता क्या था, किसी बच्चे ने पहली में ही स्कूल छोड़ दिया, किसी ने दूसरी क्लास में ही स्कूल छोड़ दिया, किसी ने तीसरी में छोड़ दिया, किसी ने चौथी में छोड़ दिया, किसी ने छठी में छोड़ दिया, किसी ने सातवीं में छोड़ दिया, किसी ने आठवीं में, मतलब समझ गए ना, जैसे जैसे मतलब ऊंचे लेवल पे जाते थे इनका ड्रॉप आउट जो था वो बहुत ज़्यादा होता था। बहुत ही कम होते थे इन कास्टों में जो अच्छी पढ़ाई कर पाते थे या ज़्यादा पढ़ पाते थे, ज़्यादातर बीच में ही पढ़ाई छोड़ देते थे। तो इसलिए जो इनका शिक्षा का स्तर था वो बहुत कम था और ये समुदाय जो था काफ़ी गरीब भी था, ठीक है। निम्न गुणवत्तापूर्ण शिक्षा इनको मिलती थी और भेदभावपूर्ण बहिष्कार, एक तो शिक्षा भी अच्छी नहीं मिल रही, ऊपर से बहिष्कार हो रहा है, इसके कारण जो था इनकी समाज में भागीदारी जो थी वो बहुत ही कम थी। आगे देखिए, सरकार निम्नलिखित बातों पर जोर देती है। सरकार इनके लिए काम करना चाहती है और किन बातों पर जोर देती है? तो सरकार क्या है कि इन जातियों को बेहतर शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना, इस पे जोर देती है। शैक्षिक संस्थाओं में आरक्षण प्रदान करना, जो शिक्षा के संस्थान है चाहे वह स्कूल हो कॉलेज हो, वहाँ पे इनको आरक्षण दे दिया जाता है, रिजर्वेशन दिया जाता है, ठीक है, चाहे फीस के माध्यम से दिया जाए, चाहे प्रवेश के माध्यम में दिया जाए, या फिर मतलब स्कॉलरशिप वगैरह, कई कई तरीके हो सकते हैं मतलब आरक्षण के। छात्रों को जैसे मान लो बहुत गरीब है, बहुत टैलेंटेड बच्चा है, पढ़ना चाहता है पर उसके पास पैसा नहीं है, तो स्कॉलरशिप एक तरीका होता था, छात्रवृत्ति, छात्रवृत्ति के जरिए भी उसको पैसा उपलब्ध कराया जाता था। दूर दराज के जो गांव के इलाके थे वहाँ पे वैसे ही स्कूलों की बहुत कमी थी, तो ऐसे में समस्या आ रही थी कि भाई पढ़ाई कैसे, तो ये सरकार ने कोशिश की कि कई जगह पे घर के निकट यानी गाँव-गाँव में स्कूल बनाने का प्रयास किया ताकि सभी बच्चे जो हैं वो पढ़ सकें। आगे क्या है कि कमजोर सामाजिक समूह को उनकी गुणात्मक क्षमता बनाने के लिए कोचिंग की भी सुविधा उपलब्ध कराई गई। विद्यार्थियों के लिए छात्रावास, देखिए कई सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको हॉस्टल की जरूरत होती है, अलग जगह जाके रहते, तो हॉस्टल यानी छात्रावास भी उपलब्ध कराना। बालिका, देखो सबसे बड़ी समस्या ये थी कि जो शिक्षा अगर मिल भी जाती थी तो लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता था, ये माना जाता था लड़की है पढ़ेगी क्या करेगी, वैसे भी शादी के बाद दूसरे के घर ही जाना है, चूल्हा चौका करना है, ऐसी मतलब बातें करते थे लोग। यानी महिलाओं को पढ़ाने के प्रति जागरूक नहीं थे, उनकी सोच या उनका नजरिया जो था वो बहुत ही अलग था। तो इसमें ये था कि भाई बालिकाओं को शिक्षा उपलब्ध कराना सबसे बड़ी जो चीज़ थी वो थी जागरूक करना, लोगों को जागरूक कराया जाए, जागरूक किया जाए, तो सरकार इन सब चीज़ों के लिए काम करती है। अब आगे देखिए, भारतीय संविधान में ना कुछ प्रावधान दिए गए हैं, जैसे मान लीजिए एस सी एस टी जो जातियाँ वगैरह होती हैं या जो ऐसी दलित समुदाय जो हैं, इनको संविधान के कुछ अनुच्छेद हैं जिसके तहत कुछ आ, कुछ मतलब विशेष प्रावधान दिए गए हैं जिससे इनको कानून के समक्ष या समाज के समक्ष समानता प्रदान की जाए। आर्टिकल चौदह, आपने बारह से बारह सौ सॉरी बारह से पैंतीस वाला पढ़ रखा होगा, मौलिक अधिकार वाला, तो उसी में से देखिए आर्टिकल चौदह, विधि के समक्ष समानता, यानी कि कानून के समक्ष सभी समान है, चाहे कोई किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी रंग रूप का हो, कानून के सामने सभी समान होंगे, यहाँ पे कानून का शासन होगा। आर्टिकल चौदह। आर्टिकल पंद्रह में आते हैं, प्रत्येक भारतीय नागरिक चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी समुदाय, वंश, लिंग, जन्म स्थान, उस किसी भी आधार पर उसके साथ ना तो उसको दुकान पे जाने से रोका जाएगा, ना सार्वजनिक स्थल पे, ना सार्वजनिक भोजनालय यानी कि जो रेस्टोरेंट वगैरह होते हैं, होटल में, या फिर मनोरंजन का स्थान है, या तालाब है, कुआं है, स्नान घर है, मंदिर है, सड़क है, मतलब कोई भी ऐसी ऐसा स्थान जो सार्वजनिक है वहां पर जाने से इनको रोका नहीं जाएगा, संविधान इस चीज की गारंटी देता है। तो ये आर्टिकल ना देखिए, ये आपको थोड़ा याद रखने इंपॉर्टेंट है जो आपको बता रहा हूँ। आर्टिकल सोलह का फोर पार्ट में देखिए, राज्य को यह अधिकार देता है कि वह पिछड़े वर्गों के नागरिकों के लिए सरकारी पदों पर नियुक्ति में आरक्षण की बातें करे, आरक्षण की सुविधा दे। आर्टिकल सत्रह जो अस्पृश्यता का अंत करता है, यानी छुआछूत की समाप्ति करता है। आर्टिकल छियालीस जो है समाज में कमजोर वर्गों की शिक्षा और आर्थिक हितों को विशेष सावधानी के साथ बढ़ावा देने की बात करता है। आर्टिकल जो तीन सौ तीस है वो जो एस सी कैटेगरी या अनुसूचित जाति है इनके लिए लोकतांत्रिक संस्थाओं में सीटों के आरक्षण की बात करता है। ठीक है, जो ये चुनाव वगैरह लड़ते हैं तो उसमें भी सीटें एस सी एस टी के लिए रिजर्व होती है, आपने देखा होगा ओ बी सी वर्ग, महिला वर्ग, तो ये आरक्षण की बात भी करता है। तीन सौ पैंतीस में सेवाएं जो नौकरियां वगैरह होती है उसमें भी आरक्षण की बात करता है। अब ये आरक्षण आखिर है क्या, आरक्षण आखिर है क्या, ये समस्या बनती है। तो आरक्षण को समझिए, आरक्षण क्या है। आरक्षण कुछ विशेष प्रकार के प्रावधान हैं जो इनको प्राप्त होते हैं। जैसे कि मान लीजिए समाज में एक ऊंची जाति है और एक नीची जाति है, इस तरीके से था, तो ये ऊंची जाति था, ये संपन्न था, अमीर था, सुविधाएं थी, ऐसा माना जाता है। ये है, ये गरीब हैं और निचले स्तर पे हैं, शिक्षा के स्तर पे नहीं है, कई तरह की समस्याओं में माना जाता है। तो जब संविधान बनाया गया था तो उस समय बात की गई थी कि इस समुदाय को, यानी जो एक समुदाय बहुत ऊपर था और एक समुदाय बहुत नीचे था, तो ये कहा गया था इस समुदाय को उठाना है, इसका लेवल उठाकर इसको उस समुदाय के बराबर लाना है, ठीक है। जब तक ये बराबर नहीं आ जाता तब तक आरक्षण का प्रावधान दिया जाएगा, आरक्षण दिया जाएगा। आरक्षण मतलब विशेष प्रकार की कुछ छूट होती है, चाहे वो पढ़ाई लिखाई के मामले में हो, जैसे एडमिशन के टाइम पे कॉलेज वगैरह में, या चुनाव लड़ते वक्त वहाँ पे आरक्षण मिलता है, ठीक है, फीस के मामले में आरक्षण होता है, स्कॉलरशिप वगैरह, कई तरह का आरक्षण की बात की गई है। तो ये आरक्षण था, ठीक है, ये एक टेम्परेरी प्रावधान था। आप एक चीज ध्यान रखें, आरक्षण जो था अस्थायी प्रावधान है। ये कहा गया था कि जिस दिन ऐसा हो जाएगा कि ये जातियां इन जातियों के बराबर आ जाएंगी, समाज में बराबरी का स्थान हो जाएगा, उस दिन आरक्षण समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है, आरक्षण समाप्त कर दिया जाएगा। और आ, लेकिन ये क्या है, हर मतलब इसको दस साल पांच साल बाद बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, आज तक कभी भी खत्म नहीं किया गया है। तो ये आरक्षण है। तो पिछड़ी जातियों का समाज में उत्थान हो इसलिए आरक्षण दिया गया है, उनको शिक्षा का स्तर बढ़े इसलिए आरक्षण दिया गया है, समाज में समानता के स्तर तक पहुंचाने के लिए आरक्षण की बात की गई है, दलित जो है, जो दबे कुचले वर्ग के लोग हैं उनको सशक्तिकरण यानी उनको मजबूत किया जा सके इसलिए आरक्षण की बात की गई है, आरक्षण का प्रावधान इनको दिया गया है। तो ये हो गया आरक्षण। अब यहाँ पे एक चीज ये है कि आरक्षण जो होता है वो कहाँ कहाँ पे मिलता है। तो देखिए शिक्षा के जो संस्थान होते हैं वहाँ पे आरक्षण मिलता है। मान लीजिए चुनाव वगैरह लड़े जाते हैं तो वहाँ पे भी सीटें रिजर्व होती है, ठीक है, चाहे वो नगर पालिका के हों, लोकसभा के हों, इन चुनाव में सीटें आरक्षित होती हैं, विधायिका के चुनाव हों, और भी कई जगह पे आरक्षण होता है। तो ये प्रावधान दिए गए हैं। तो ये जो था ये हमारा था पार्ट टू। पार्ट टू में हमने क्या क्या पढ़ा है आप इसे समझिए। देखिए पार्ट टू जो हमने पढ़ा है इसमें हमने सबसे पहले पढ़ा है ambedkar के बारे में, ambedkar जी के बारे में पढ़ा है हमने यहाँ पे। और फिर हमने jati pratha, वो jati pratha को क्या समझते थे, कैसे उन्होंने उसका विरोध करा, इसको पढ़ा है। फिर jati pratha को कैसे हटाया जाए, संविधान में क्या बातें है उसको पढ़ा है। फिर संविधान में कौन से आर्टिकल इनको समानता की बात करते हैं उनको पढ़ा है। और फिर आरक्षण के बारे में पढ़ा है। तो ये चार पांच टॉपिक जो है हमारे यहाँ से हो गए हैं। इस तरीके से आपका चैप्टर जो काफी बड़ा है, ठीक है। पार्ट टू में हमने इतना डिस्कस कर लिया है, इसके बाद आएगा पार्ट थ्री। और उम्मीद ये करता हूँ कि पार्ट थ्री में आपका चैप्टर बेशक से पार्ट थ्री बड़ा हो जाए पर आपका चैप्टर कंप्लीट कर दूंगा। तो आपको क्या करना है, चैप्टर को बहुत अच्छे से वीडियो को देखना है, उसके बाद आप अपने sol की बुक पढ़ सकते हैं तो उसे पढ़ लें। अगर आपके पास कोई राइटर की बुक है तो आप उससे भी पढ़ सकते हैं, आपको बहुत आसान लगेगी बुक पढ़ने में, क्योंकि सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे समझा दी है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक कर दिया करें। Thanks for watching सभी को, जय हिंद, जय भारत।